लिव इन रिलेशन में रह रहे युवक को कमर में मारी गोली, पुलिस ने दो लोगों के खिलाफ दर्ज किया हत्या के प्रयास का मामला। shivpuri के देहात थाना क्षेत्र में एक युवक को आपत्तिजनक फोटो वायरल करने की धमकी देकर सौदा करने के लिए घर बुलाकर दो भाइयों ने गोली मार दी। वहीं गोली लगने के बाद घायल हुए युवक को उपचार के लिए जिला अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। देहात थाना पुलिस ने पीड़ित की शिकायत पर आरोपियों के खिलाफ हत्या के प्रयास का मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। जानकारी के मुताबिक करेरा कस्बे के रहने वाले पुष्पेंद्र चौहान पुरानी shivpuri क्षेत्र की रहने वाली एक युवती के साथ करीब ढाई साल से इंदौर में लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे थे। इसी क्रम में तीन दिन पहले वे shivpuri आए तो युवती की मां ने युवती के मोबाइल पर पड़ी हुई आपत्तिजनक फोटो वायरल नहीं करने के लिए पाँच लाख रुपए की मांग की। इसी क्रम में शनिवार को पैसा देने की बात हुई थी। युवक उनके बुलाने पर शनिवार की रात करीब ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट पर पुरानी shivpuri क्षेत्र में युवती के घर पहुंचा था। पुष्पेंद्र युवती की मां व पिता से बात कर रहा था, तभी युवती के एक भाई पुष्पेंद्र से बहस करने लगा और इतने में दूसरे भाई ने उसे गोली मार दी। गोली पुष्पेंद्र की कमर में लगी। मौके पर मौजूद प्रिंस बुंदेला ने उसे उपचार के लिए जिला अस्पताल में भर्ती कराया। पुष्पेंद्र की शिकायत पर पुलिस ने दो आरोपियों के खिलाफ हत्या के प्रयास का मामला दर्ज कर लिया है।